Hello and welcome to my channel. So this is Divya. आज हम पढ़ेंगे एक इम्पोर्टेंट फैक्ट और एक तरह से एक टर्म है जिसको हम एक्सप्लेन करेंगे और एग्ज़ाम के लिए इम्पोर्टेंट हो सकता है। और ये प्री और मेंस हम दोनों के रिगार्डिंग इसको अच्छे से पढ़ेंगे। तो ये टर्म क्या है? सिल्वो पास्चर। तो बेसिकली अगर इसका हम वर्ड वाइज मीनिंग देखें तो सिल्वो मीन्स क्या होता है? ट्री एंड पास्चर मीन्स एक तरह से ग्रासलैंड होते हैं। तो इसको हम कैसे यूटिलाइज़ कर रहे हैं अपने सस्टेनेबल तरीके से, एक तरह से सर्वाइवल के लिए, अपने एनिमल को, एनिमल्स के सर्वाइवल के लिए, तो वो हम डिस्कस करेंगे इस पर्टिकुलर वीडियो में। तो बात करें कि जो silvopastorals system basically are those that combine tree growing with the production of livestock. इसमें क्या है कि इसमें हम क्या करते हैं, जो ग्रासलैंड में क्या करते हैं, ट्री का और जो लाइव स्टॉक है मीन्स एनिमल है, जो हमारे जो जो जैसे जो डेली यूज़ में जो मिल्क मिल्क के लिए या जो अदर यूज़ करने के लिए हम अपने लाइव स्टॉक को एक तरह से पालते हैं, उसमें कैसे हेल्पफुल है। तो इसमें क्या होता है कि सपोज़ करिए कोई ग्रास लैंड है तो उसमें ट्री लगाए जाते हैं और उसमें साथ में लाइव स्टॉक की पॉपुलेशन को उस उसके एक तरह से उसको सर्वाइव किया जाता है, पाला जाता है अपने इकोनॉमिकल यूज़ के लिए और अपने डेली जो बेसिस की रिक्वायरमेंट है उसको पूरा करने के लिए। Then this system typically include pasture system containing tree that are widely space और planted in clusters throughout the pasture. तो यहाँ पे अगर हम देखें पास्चर्स का मीन्स क्या होता है? ग्रासलैंड। तो सबसे पहले यहाँ पे क्या है कि सिल्वो मीन्स ट्री और पास्चर मीन्स एक ग्रासलैंड होते हैं। तो उसमें एक ओपन एरिया होता है और उससे क्या, उसमें हम ट्री को लीनियर वे में भी ग्रो करा सकते हैं या क्लस्टर्स में, और उसके साथ क्या करते हैं कि लाइव स्टॉक का प्रोडक्शन करते हैं उसमें। तो ये बेसिकली ये टर्म टर्म को डिफाइन करें तो उसका मीन्स ये है। और ये कहाँ पे फाउंड के फाउंड किया जाता है? वर्ल्ड वाइड, मतलब आपको वर्ल्ड में बहुत सारे कंट्रीज़ में डिफरेंट डिफरेंट एरिया में देखने को मिल सकता है। तो इसमें अगर हम टर्म के अगर प्रीलिम्स के लिए देखें तो ये टर्म क्लियर होना ज़रूरी है। बट अगर बात करें मेंस की तो इसको हम सस्टेनेबल यूज़ में अप्लाई कर सकते हैं, मीन्स कि हम अपने सॉइल को कैसे बचा सकते हैं। Because जब कोई भी ग्रास लैंड होगा तो वहाँ पे क्या होगा कि बहुत सारे जैसे ग्रेजिंग वगैरह से क्या होगी कि वो बहुत जल्दी डिस्ट्रॉय हो जाता है एरिया, और उससे क्या होगा कि वहाँ की जो सॉइल है उसका सॉइल का डिग्रेडेशन होना शुरू हो जाएगा और वहाँ के जो एक तरह से फर्टिलिटी है वो भी कम शुरू होनी शुरू हो जाएगी। बट वहाँ पे ट्री होगा तो ट्री की जो रूट्स होती हैं वो एक तरह से बाइंडिंग का वर्क करती हैं, मीन्स जो सॉइल है उसको बाइंड करके रखती हैं और उसके सॉइल के डिग्रेडेशन को और उसके जो आपने देखा होगा रेन के साथ फ्लो हो जाती है तो उसको भी कम करते हैं। तो इससे क्या होगा कि जो सॉइल का सॉइल का जो लॉस है वो भी कम होगा और एक तरह से ये बायोडाइवर्सिटी को भी इंक्रीज़ करने में हेल्प करेगा और इकोनॉमिकल वैल्यू तो इसके साथ में हम ऑलरेडी देख ही चुके हैं कि वो ह्यूमन के सर्वाइवल के लिए कितना इम्पोर्टेंट हो सकता है और इकोनॉमिकल भी हो सकता है। तो अब देखें कि इस इस जो पर्टिकुलर मेथड के जो बेनिफिट्स क्या क्या हैं और चैलेंज क्या हैं। तो अगर बेनिफिट्स की बात करें तो इंक्रीज़ करता है shade for animal wellbeing and production. तो इसमें क्या है कि शेड एरिया बढ़ेगा, कहीं पे ज़्यादा अगर टेम्परेचर है जिस पर्टिकुलर जोग्राफिकल कंडीशन में तो वहाँ पे शेडिंग ए वाला एरिया बढ़ेगा तो जो अदर ऑर्गेनिज्म है उसके सर्वाइवल में हेल्पफुल रहेगा। Then diversification होगा फार्म फार्म इनकम का, जो इनकम है उसमें डबल जैसे उसमें भी इंक्रीज होगा, एनहेंस होगी। Then enhance forage quality, जो ग्रासलैंड है उसकी क्वालिटी भी वहाँ पे डेवलप होगी, इंक्रीज होगी, एनहांस होगी। Then इसके बाद देखेंगे कि जो क्वालिटी और size of the tree for timber. अब टिम्बर का सपोज करिए जब ट्री का प्रोडक्शन इतना बल्क में होगा तो उसका उसको हम डायरेक्टली किसमें यूज़ करते कर सकते हैं, टिम्बर की फॉर्म में। Then restoration होगा जो भी सवाना हैबिटाट है। सवाना हैबिटाट में क्या होगा कि जो ग्रासलैंड होता है उसमें दूर दूर आपको कहीं कहीं पेड़ देखने को मिलते हैं एक तरह से स्कैटर्ड फॉर्म में। अगर उसको हम सिल्वो पास्चर्स के थ्रू क्लस्टर्स में अगर ट्री का प्रोडक्शन कराएंगे तो उससे क्या होगा, रिस्टोरेशन होगा सवाना जो ग्रासलैंड है उनका। अब इसके साथ हमने देखे कि बेनिफिट्स क्या क्या हैं, बट अगर साथ में देखें कि इसमें चैलेंज क्या क्या है तो अब अगर देखें तो इसमें बहुत ज़्यादा जो चैलेंज है लेक ऑफ इंफॉर्मेशन का, मीन्स लोगों के पास इंफॉर्मेशन ही नहीं है। Then lack of assistant for resource professionals, means professional का बहुत बड़ा लेक्यूनाज है इसमें, मीन्स बहुत ज़्यादा इसमें अभी इतना एक तरह से वो प्रोफेशनलिज्म हमको देखने को नहीं मिलती वर्ल्ड वाइड। अगर इंडिया में बात करें तो आपको बहुत कम देखने को मिलेगा ये वाला पैटर्न। Then increase, इसमें टाइम जो है थोड़ा ज़्यादा रिक्वायर्ड होता है, मीन्स ज़्यादा टाइम लगता है इसमें। Then expenses भी ज़्यादा होते हैं और लेक ऑफ लैंड भी है, मीन्स अभी क्या है कि population day by day increase हो रही है तो उससे क्या है कि जो लैंड है वो डे बाय डे उस तरह उसी प्रपोर्शन में कम होती जा रही है, तो उसका इम्पैक्ट इस तरह के जो अगर हम कुछ मेथड लेके आना चाहें तो उतना इजी नहीं हो सकता। बट ये सस्टेनेबल तो है नो डाउट, बट उसके लिए लैंड भी प्रॉपर होनी ज़रूरी है। Then इसके बाद पॉसिबल नीड फॉर न्यू और मॉडिफाइड इक्विपमेंट। तो अभी देखें कि बहुत ज़्यादा अगर अपने कंट्रीज़ को की बात लेके चलें तो बहुत ज़्यादा मॉडर्नाइजेशन नहीं है इक्विपमेंट में जिस तरह के रिक्वायर्ड होते हैं इस पर्टिकुलर मेथड में। तो यहाँ तक हमने देखे इसके बेनिफिट्स और चैलेंजेस क्या हैं, और होप ये आपको पूरा क्लियर हुआ होगा कि बेसिकली जो सिल्वो पास्चर टेक्नोलॉजी मेथड को कैसे हम यूज़ कर सकते हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट में। और ये इस तरह का होता है कि कोई ग्रास लैंड है, देन इसमें ट्री को कैसे क्लस्टर्स के फॉर्म में भी आप लगा सकते हैं या लीनियर वे में लगा सकते हैं, और साथ में यहाँ पे लाइव स्टॉक को भी कैसे प्रोड्यूस कर सकते हैं। तो ये किसके थ्रू पॉसिबल है? सिल्वो पास्चर्स के थ्रू। तो इसी के साथ मैं अपनी वीडियो को एंड करती हूँ। Thank you so much for watching.